रहमान अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back. मैं हूं साजदा और मेरे किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम फिर से हाजिर हैं एक चिकन की रेसिपी लेके, जो बहुत ही चटपटा सा आज हम चिकन बनाएंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। ना ज़्यादा प्याज ना ज़्यादा टमाटर खर्च करने की ज़रूरत है और ये बहुत ही टेस्टी चिकन बनते हैं। इसको बनाना शुरू करें उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर रेसिपी आप लोगों के पास पहुँचती रहे। हमने यहाँ पर चिकन लिया है। चिकन को हमने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था और इसका पानी भी अच्छी तरीके से निकाल लिया था। हमने यहाँ पे 500 से 600 ग्राम का लगभग चिकन लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे पहले सॉल्ट ऐड करना है। हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे कि वन टेबल स्पून हल्दी डालेंगे। इसके बाद वन टेबल स्पून जीरा पाउडर डालेंगे। उसके बाद वन टेबल स्पून यहाँ पे धनिया पाउडर भी डालेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पर हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च है वो भी डाल रहे हैं। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे वन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट है वो हमने मिक्स करके पीसा था वो हम डालेंगे। इसके बाद हम इसमें गरम मसाला पाउडर भी डालेंगे हाफ टेबल स्पून। इसके बाद हम इसमें लेमन जूस ऐड करेंगे। हम यहाँ पे हाफ के जी चिकन लिया है, हाफ के जी से थोड़ा सा ज़्यादा ही है तो हम यहाँ पे हाफ नींबू दे, दे रहे हैं। अगर आप एक के जी चिकन का इस्तेमाल करें तो आप वन नींबू पूरा दे सकते हैं। और इन सबको हम अच्छी तरीके से हाथों की मदद से मिक्स कर देंगे। इस सिंपल सो चिकन रेसिपी को बनाने में हम कोई दही का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये घर की मसाले जो हैं उसी से ये बहुत ही टेस्टी और सिंपल सा चिकन बन जाएगा। हमने इसको मैरिनेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको रेस्ट के लिए हाफ आवर के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको पंद्रह मिनट के लिए भी छोड़ सकते हैं। अब चलिए हम दूसरे स्टेप में एक कढ़ाई गर्म कर लेंगे। हम कढ़ाई मेरी जैसे ही गर्म हो जाएगी हम इसमें यहाँ पे तेल डाल देंगे। पाँच से छः टेबल स्पून के लगभग हमने यहाँ पे तेल इस्तेमाल किया है। हम एक ही बार तेल, तेल इस्तेमाल करेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसके बाद ही हम चिकन जो मैरिनेट करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे हमें इसको फ्राई कर लेना है। बस सारे चिकन को हमें अच्छे से हाथों की मदद से इसको सजा लेना है, हाथ को बचाते हुए, ताकि आपके हाथ में तेल के छींटे ना आए। बस हमने वन साइड से चिकन को अच्छी तरीके से सजा लिया है। इसके बाद हम चिकन को ढक के तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे ताकि चिकन जो है वन साइड अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं। हम इसको वन साइडेड अच्छी तरीके से पलट लेंगे। एक साइड हमने पका लिया है, दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से पलटते हुए चिकन को पका लेंगे। सारे चिकन को आपको एक साइड से पलट लेना है। गैस का फ्लेम आप हाई रखें। हमने सारे चिकन को पलट लिया है। अब हम इसको ढक देंगे। ढक के फिर से हम तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको फ्राई कर लेंगे।
तीन से चार मिनट हो चुके हैं, चलिए हम देख लेते हैं चिकन अच्छी तरीके से फ्राई हुए हैं या नहीं। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं निकल आया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। आप इसको दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लें। आप देख सकते हैं इसमें पानी बिल्कुल नहीं आया है, क्योंकि हमने जो चिकन है वो हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि चिकन को है वो निकाल लेंगे एक एक करके अच्छी तरीके से। तेल को साइड करते हुए हम सारे चिकन को निकाल लेना है। आपको चिकन इस तरीके से अगर बनाना है तो बहुत ही टेस्टी चिकन बनेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा ब्राउन कलर का इसमें लेयर आ चुका है। और जो बचे हुए तेल है उसमें हम करी पत्ते डालेंगे। हमने एक्सेस तेल इस्तेमाल नहीं किया है। चिकन निकालने के बाद जो तेल बचे थे हमने उसमें थोड़ा सा करी पत्ता डाला है और उसको थोड़ा सा फ्राई करने के बाद हमने यहाँ पे चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज है, हमने उसको कट करके डाला है। स्लाइसेस हमने कट किया है और इसके साथ हम इसको अच्छी तरीके से थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट करना है, ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चिकन जो है वो हम इसी के साथ पकाएँगे। इसके बाद क्या करेंगे कि हम एक से दो हरी मिर्च है वो हम इसमें काट के डाल देंगे और इसके साथ भी हम थोड़ा सा इसको पका लेंगे। आप चाहे तो ग्रीन चिली स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हमने मैरिनेशन में रेड चिली पाउडर का इस्तेमाल किया है। अब हम जो भुने हुए चिकन है, जो हमने फ्राई करके निकाले थे, वो हम इसमें ऐड करेंगे और चिकन को हम प्याज के साथ पकाएँगे। इससे ये होगा कि प्याज के साथ जब चिकन पकाएँगे तो चिकन जो है वो जलेंगे नहीं नीचे से, इसीलिए हमने प्याज को पहले नहीं पकाया है, सिर्फ थोड़ा सा रोस्ट किया था। बस इसके साथ आप अच्छी तरीके से भून लें, चिकन इससे जलेगा नहीं और अच्छी तरीके से बिना पानी का पक भी जाएँगे। इसके बाद हम इसमें वन बड़े साइज़ का टमाटर है वो हमने बारीक चॉप करके डाला है। इसके साथ साथ भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे थोड़ा सा, ताकि अच्छी तरीके से टमाटर जो है वो मिक्स हो जाए। चलिए अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि नमक कम है या ज़्यादा है तो आप उस हिसाब से नमक ऐड कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पे प्याज और टमाटर डाला है, इसीलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। इसके बाद सॉल्ट के साथ हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब गैस का फ्लेम इस टाइम पे आप मीडियम कर दें। मीडियम फ्लेम पे आप इसको थोड़ा सा पकाने के बाद अब हम इसको गैस का फ्लेम जो है एकदम ही लो कर देंगे और इसको ढक के हम सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। लो फ्लेम पे पकाना है। सात से आठ मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हल्का हल्का इसमें थोड़ा सा पानी निकल आया है, वो टमाटर और प्याज की वजह से है। बस आप इसको हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से भून लें, उसके बाद ही हमारे चिकन जो है वो अच्छी तरीके से तैयार हो जाएँगे। हमने गैस का फ्लेम अभी हाई कर दिया है और हाई फ्लेम पे आप इसी तरीके से भून लें। अगर आपको लग रहा है कि चिकन जो है वो नहीं गले हैं तो आप गैस का फ्लेम लो करके थोड़ी देर के लिए आप और इसको ढक के पका सकते हैं।
चलिए अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और हम देख लेते हैं चिकन जो है वो अच्छी तरीके से पके हैं या नहीं। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से ये पक चुका है। इसका जो कलर है वो भी बहुत अच्छा कलर आया है चिकन का। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें। आप चाहे तो इसको पराठे के साथ या पूड़ी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बने हैं और हमने इसे बिना पानी से बनाया है। पानी का इस्तेमाल हमने इसे इसमें बिल्कुल भी नहीं किया है। और ये बहुत ही देख सकते हैं टेस्टी बने हैं। और इसका जो चिकन में जो लेयर आया है ब्राउन कलर का, हमने जो इसे फ्राई किया था वो भी आप देख सकते हैं। आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी दोस्तों तो प्लीज़ इसे दूसरों को भी ज़रूर शेयर करें और इसको एक बार आप घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए जो रेड बटन है उसको दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं दूसरी रेसिपी में, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।